Hey guys, in this video I am breaking down the best power banks in 2020 So guys, अगर आपका budget around 500 रुपीज है and still you are confused की कौन सा power bank आपके लिए best रहेगा क्योंकि यहाँ पे आपको इस price देंच में धेर सारे options देखने को मिल जाते हैं So don't worry, आज की इस वीडियो में मैंने अपनी लिस्ट में तीने से बहतरीन power banks को लिया है जिन में आपको कमाल की design के साथ साथ अच्छे खासे features and काफी जादा battery life देखने को मिल जाएगी So guys, वीडियो में अट तक बने रहना बाकि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो guys, सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे बाकी guys, सलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को So guys, हमारी इस लिस्ट में नमर थ्री पे आने वाला पाउर बैंक आपको अर्बन की तरफ से देखने को मिल जाएगा ये एक 10,000 mh का compact सा पाउर बैंक है जिसमें आपको lithium polymer battery देखने को मिल जाएगी बाकी design and build quality भी यहाँ पे आपको काफी premium देखने को मिलती है special features में यहाँ पे आपको 12W fast charging, dual USB output, type C and micro input जैसे ports यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं इसके अलावा यहाँ पे आपको short circuit protection, over voltage जैसे 4 level protection देखने को मिल जाएगे जो कि हर एक power bank में काफी जरूरी है overall काफी बढ़िया and compact सा यह power bank है जिसमें आपको additional 6 months की warranty भी देखने को मिलती है बात करें इस power bank की price की तो यह आपको around 579 रुपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा so guys इस price change पे यह power bank भी काफी बढ़िया है अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं अभी गईस हमारी इस list में at number 2 पे आने वाला power bank आपको gebronics की तरफ से देखने को मिल जाएगा यह भी हमारी इस list का premium design वाला power bank है यहाँ पे आपको 10,000 mAh की lithium polymer battery जो की 12 watt fast charging के साथ में आता है features में यहाँ पे आपको LED percentage indicator, type C, micro USB and 2 USB outputs यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगे और सबसे बड़िया यह एक made in india product है जिसमें आपको overload short circuit जैसे कई protections देखने को मिलते हैं बात करें इस power bank की price की तो यह आपको around 600 rupees में Amazon पर देखने को मिल जाएगे इस price range पे यह power bank भी काफी अच्छा है अगर आप इसे खरीदना चाहें तो link नीचे description में डाल रखिये वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं गैज लास्ट नमर 1 पे आने वाला power bank आपको peteron की तरफ से देखने को मिल जाएगा यहाँ पे आपको 10,000 mAh की lithium polymer battery के साथ में 18 watt की fast charging देखने को मिलती है जो की गैज इस price range पे काफी कम power banks में आपको देखने को मिलती है special features की बात करें तो यहाँ पे आपको 18 watt input and output ports, LED indicator, short circuit and overload protection देखने को मिल जाएगे and again यह भी एक made in India product है जिसमें आपको 1 year की on product warranty भी देखने को मिलती है बात करें इस power bank की price की तो यह आपको around 659 rupees में Amazon पर देखने को मिल जाएगा so guys इस price range पे यह power bank हमारी इस list का one of the best power bank है अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते है so guys power bank खरीदने का अगर आपका कोई different criteria हो तो आप हमारी playlist को जाके check कर सकते है वहाँ पे आपको अलग-अलग price range के साब से अलग-अलग power banks देखने को मिल जाएंगे बाकी guys आज की इस video में इतना ही हम मिलते हैं किसी नई video में किसी नए gadget के साथ में झाल-फ्ट्रम को हुआ किसी नई कुछा है